Hello friends, welcome to EduHub online classes. Rpsc second grade भर्ती 2022 प्रिंट से पहले ही पेपर लीक हो चुके थे। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी अपडेट आ रही है अभी की कि प्रिंट होने से पहले ही पेपर जो है लीक हो चुके हैं। तो आप सोच सकते हो कि सेकंड ग्रेड भर्ती के अंदर मास्टरमाइंड जो है उन्होंने पहले ही पेपर लीक कराकर सभी बच्चों को वही प्रश्न बार बार पढ़ाए जा रहे हैं, जिससे उन बच्चों के जो कट ऑफ है वो बहुत ज़्यादा हाई चली जाए। दोबारा होनी चाहिए Rpsc सेकंड ग्रेड भर्ती। तो आइए देखते हैं क्या है अपडेट। तो अपडेट ये है दोस्तों, आरोपियों के पास परीक्षा से पहले आ चुके थे 500 से अधिक मिक्स प्रश्न, इसलिए साथ ही पढ़ा रहे थे। सेकंड ग्रेड भर्ती परीक्षा 21 दिसंबर से शुरू हुई थी और 24 दिसंबर को यह गैंग पकड़ी गई। तब तक तीन एग्जाम हो चुके थे, अब चौथे एग्जाम में पहले धरे गए हैं। हालांकि अब तक पुलिस मामले का पूरा खुलासा नहीं कर रही, लेकिन आरोपियों के पास जो है 500 से अधिक प्रश्न आ चुके थे, इसलिए यह प्रश्न 21 दिसंबर को शुरू हुए सेकंड ग्रेड भर्ती परीक्षा पारी के ही थे। इसी कारण आरोपी सभी प्रश्नों को 100 प्रश्नों को नहीं पढ़ाकर 500 के आसपास पढ़ा रहे थे। 15 दिन पहले प्लानिंग, प्रिंट से जाने से पहले पेपर आ गया। आरोपियों के पास मिले सवाल हिंदी सामाजिक विज्ञान विषय की पहली पारी से मिल रहे हैं। ऐसे में आशंका जताई लगाई जा रही है कि इनके पास जो पेपर आया है वो आरपीएससी द्वारा प्रिंट में जाने से पहले बना पेपर आया हो के प्लान भी लगा रहे हैं कि इनके पास सभी पेपर आना तय है। इस वजह से 15 दिन पहले प्लानिंग तैयारी कर दी थी। 20 से 24 दिसंबर तक सांचौर के अभ्यर्थियों को पिंडवाड़ा तक बुलाते रहे और उन्हें आगे इसी बस में सफर करवाते रहे। तो बस से सफर करवाकर 15 दिन पहले से ही 500 प्रश्नों को रटा रहे हैं, जिससे आप समझ सकते हो कि ये 500 प्रश्न ही पेपर में आपके आने वाले हैं। इस तरीके की हरकत की गई है Rpsc सेकंड ग्रेड भर्ती में। तो दोस्तों इसकी अगर एग्जाम अगर रद्द नहीं होता है तो आपका जो है कट ऑफ बहुत हाई जाएगी और ये आपके लिए बहुत नुकसान है। एक नहीं चार पेपर आउट, पेपर रद्द कराने की मांग दिया कुमारी जी कर रही है। आरपीएससी की साइट पर आपको इसके अपडेट देखने को मिलेंगे। चार पेपर आउट, कुल तीन सौ उनतालीस परसेंट मिले। एफआईआर में 30 का जिक्र, इसमें से 5 हिंदी व एसएस पेपर से मैच हो रहे हैं। ठीक है, नकल गिरोह से जुड़े हैं ये चाहते हैं, कोचिंग सेंटर चाहते हैं कि नकल गिरोह से जुड़े हैं और परीक्षा देरी से हो, परीक्षा देरी से हो, ये नकल गिरोह से जुड़े हुए हैं। कौन? कोचिंग सेंटर भी यही चाहते हैं। तो प्रिंट से पहले ही पेपर लीक हो चुका है। सभी स्टूडेंट चाहते हैं कि ये पेपर जो है आपका रद्द हो। उपेंद्र यादव जी का ट्वीट आया है कि 28 दिसंबर को 10 बजे शहीद स्मारक पर मिले और वो आरपीएससी सेकंड ग्रेड भर्ती को पूरा रद्द कराना चाहते हैं और नए सिरे से इसकी परीक्षाएं होनी चाहिए।